दियर श्टूरेंट्स गुड मॉर्निंग तो अलव यू आज हम थास 11 की फिजिक्स का वर्क एनर्जी पावर वाले चैप्टर में एनर्जी क्या होती है इसके बारे में समझेंगे कि एक बाड़ी के पास वर्क करने की जितनी तोटल कैपासिटी हो कितना वर्क कर सकता है तोटल वो उसके एनर्जी कहलाता है और इसलिए एनर्जी के वड़ी यूनिट्स हैं जो वर्क के हैं SI में जूल, CGS में अर्क, और वह कुछ यूनिट्स हैं वो हम लोग बाद में समझेंगे अभी जो एनर्जी है वो ढिफरेंट टाइप में होते हैं डिफरेंट फॉर्म में हमको मिलते हैं mechanical energy, heat energy, electrical energy, chemical energy, nuclear energy, light energy, sound energy, etc. and one form of energy can be converted into the other form of energy आप इजली उसको convert कर सकते हैं conversion का हमारे सामने बहुत एक जामपर है हमारे daily life में electric energy can be converted into heat energy कहा हीटर में देखा होगा, electric iron में देखा होगा electric energy can be converted into light energy कहा देखा, bulb में देखा, tube light में देखा तो इस तरह से हम एक फॉर्म, energy के एक फॉर्म को दुसरे फॉर्म में convert कर सकते हैं लेकिन याद रखिएगा total amount of energy in the universe remains unchanged it is called law of conservation of energy neither you produce nor you destroy the energy you only convert the one form of energy into another form हम energy ना तो produce करते हैं और ना ही destroy कर सकते हैं कि वहले एक form से दूसरे form में convert करते रहते हैं इस पूरी universe में जो energy के amount है वो constant रहता है this is called the law of conservation of energy हलाकि अप्टोरा इसमें change आ चुका है क्योंकि आज हमको मालूम है कि energy को मास में और मास को एनर्जी में बदला जा सकता है यह तो पहले क्या होता था law of conservation of mass यह अलग होता था law of conservation of energy अलग होता था अब क्या हो गया कि mass और energy को आपस में convert के जा सकता है इसलिए हमने क्या बनाई law of conservation of mass energy कि total amount of mass and energy in the universe remains unchanged you can't produce mass आप mass produce नहीं कर सकते you can't destroy mass similarly you can't produce energy you can't destroy energy हाँ, एक को दुसरे में आप convert करते रह सकते हैं एक energy को दुसरे energy में mass को energy में energy को mass में यह conversion चलेगा बस conversion production नहीं आप कुछ mass बना लिया ऐसा नहीं हो सकता आप कुछ energy बना लिया ऐसा नहीं हो सकता आपने कुछ मास डिस्ट्रॉय कर दिया ऐसा नहीं होगा डिस्ट्रॉय नहीं होगा हाँ वो एनर्जी में कर्णवर्ट हो जाएगा बने डिस्ट्रॉय नहीं होगा आपने एनर्जी दिस्ट्रॉय के ऐसा नहीं होगा तो टोटल एमाउंट आप मास एनर्जी इन अन्वर्स र है हमारा फोकस पूरा उसमें होगा यहां पर मेकैनिकल एनर्जी तो वाट यू मीन बाइदा मेकैनिकल एनर्जी दा एनर्जी गेंद भाई बाड़ी बाड़ी ड्यू तो मोशन और पोजीशन और डिफॉर्मेशन इसकाल दार्जी तो वाड़ी तो दार्जी गेंद भाई एवड़ी तो ऑनर्जी थूर्मेशन और पोजीशन और डिफॉर्मिसर इसका मेकैनिकल एनर्जी इसको मेकैनिकल एनर्जी कहते हैं और इस तरह समने मेकैनिक एनर्जी को दो पास में डिवाइट किया है जो मेकैनिकल एनर्जी है इसके दो टाइप्स है एक कहला था काइनेटिक एनर्जी दा एनर्जी इन बोड़ी दू तो मोसन इसकाल दा काइनेटिक एनर्जी दू तो मोसन और दूसरा होता है पोटेंचल एनर्जी किसके करण होगा जो टू पोजीशन हाँ दीफॉर्मेशन पोजीशन और दीफॉर्मेशन इनके कार्ज एनरजी आ था है पूटेश एनरची एक बोडी जो है motion में आ गया उसके पास velocity आ गया तो इस motion के कारान इस velocity के कारान उस बोडी में कुछ work करने की capacity आ गये और वो जो capacity आ गये वर्करने की हम उसको कहते हैं काइनेटिक एनर्जी एक बोड़ी को हम किसी हाइट पर ले जाके रख दें अब उस बोड़ी के पास एक एनर्जी आ गई में वर्करने की कैपसिटी आ गई यह दिज़ा पुटेंशल एनर्जी हमने इस प्रिंग को पकड़ के खींच लिया है अ इसे प्रिंग इस इस टाइब अगया अब उसके अक एक एनर्जी स्टोर हो गई और उसी एनर्जी को लेकरके जो एरो होता हो चलता है जो एरो होता है चलता है इसे क्या होता है आपने खीचा आपके दुम्स में पोटेंश एनर्जी आ गई और जैसे आपने छोड़ा वो एरो चला वो तीर चला जाने वो काइनेटिक एनर्जी में कनवर्ट हो गई तो यह स्तमाम एनर्जी है मेकानिकल एनर्जी दो तुरह के काइनेटिक एन्पोटेंश अर एक बोड़ी की टोर्टल मेकानिकल एनर्जी कितनी तो स्माभśl इस टू questi स्म वहिए इन जो भी स्म होगा डाट बेविज तो टोटल मेकानिकल एनर्जी अभ दर बोड़ी तो यह काइनेटिक एनर्जी को इस तरह से मेजर कर सकते हैं इसके लिए फॉर्मॉलर डिराइब करते हैं काइनेटिक एनर्जी एक चलते हुए बॉड़ी को रोकने के लिए रेस्ट में लाने के लिए आपको जितना वर्क करना पड़ता है इस दा काइनेटिक एनर्जी अब दा बॉड़ी उसी को मुझे बॉड़ी की काइनेटिक एनर्जी कहते हैं तर के लिएए बॉड़ी बॉड़ी इस काइनेटिक एनर्जी अले बॉड़ी काइनेटिक एनर्जी इसकाइनेटिक एनर्जी कि इसी को मुश्की कानेटिक एनर्जी बोलते हैं तो लेट्ट मास अब दो बोड़ी मैं जान बुश करके वी ले रहा हूं यू ने ले रहा हूं ठीक है when a force act is applied on it it stops after traveling एक दिस्टेंश दी हमने इसके उपर एक फोर्स अप्लाई किया एफ तो यह दी डिस्टेंश चलकर के रुक गया तो कितना वर्क हो आप आपने इस बोड़ी पे कितना वर्क किया and therefore work done on the body w is equal to the force into displacement the force into displacement अब जब आपने एक रिटार्डिंग फोर्स लगाया अप्लाई किया तो बोड़ी में की रिटार्डिशन आएगा to let retardation produced in the body is equal to A then A will be equal to the force of onmass याद रखना की retardation है negative acceleration इतने काया and therefore F is equal to M into A F बराबर A में हुआ रख देते हैं इसमें and therefore the work w is not equal to M A D your first equation your first equation since initial velocity ये बराबर भी है final velocity बराबर 0 है लास्टना बॉडी रुख गई है रिटार्डिशन बराबर ये है and distance is equal to T है हमें final, initial, final, acceleration, displacement ये सब मालूम है time नहीं दिया है तो जब time नहीं दिया हो हम third equation लगाते हैं तो from third equation of motion क्या है v square equal to u square plus 2s तो v की जगा 0 u की जगा v a की जगा minus 2a s की जगा d s की जगा d negative क्या है क्योंकि retardation है retardation means negative acceleration तो 2a d equal to v square or a d is equal to v square by 2 तो from equation 1 the work done will be equal to m into v square by 2 इतना work तुम ने किया तो रोकने के लिए जितना work हमने किया उसे को तो kinetic energy कहते हैं तो since kinetic energy of the body is equal to w and therefore the kinetic energy is given by half mv square half mv square half mv square s i में major कर रहे हो तो jule में है cgs में major कर रहे हो तो arg में होगा इतना मिलेगा अब यह जो energy है kinetic energy याद रखिए यह दो बातों पर depend कर रहा है the m mass and v square the velocity का square किसी भी body का mass हमें सब positive होता है आपने negative mass कभी नहीं सुना होगा आपने zero mass कभी नहीं सुना होगा यह हमें सब positive होता है और जो square है square भी हमें सब positive होगा कभी negative नहीं होता velocity चाहे positive हो velocity चाहे negative हो आपने square कर दिया तो positive होगा और इसले kinetic energy कैसी energy है जो हमें सब positive होता है यह कभी negative नहीं होगा यह कभी भी negative नहीं होगा कभी भी negative नहीं होगा kinetic energy तो सिंस M is greater than 0 and V square is also greater than 0 and therefore half M V square is always greater than 0 means kinetic energy always remain positive एक body के पास kinetic energy minus 10 joule है minus 10 joule है ऐसा कभी नहीं होगा potential energy is possible potential energy positive भी होता है potential energy negative होता है बहुत सारे energy है जो positive भी होता है negative भी होता है लेकिन kinetic energy एक ऐसे energy है जो हमेशा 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 positive रहेगा आई बास भी होता है तो बच्चों यह सा kinetic energy एक जाद रखना यह हमेशा positive मिलता है कभी भी negative नहीं होता है तो चलिए mechanical energy के दूसरा जो part है potential energy के बारे में समझे potential energy तो जैसे मैंने शुरू में कहा कि energy story ने body due to its position are due to deformation is called the potential energy जो बारे में किसे height पे ले जाके रख दिया उसके एक specific position में रख दिया उसके पास energy आ गई हमने spring खीच दिया उसके पास energy आ गई और यह जो energy आ गई उसके पास इस टोर हो गई उसमें इसको हम कहते है potential energy ठीक है potential energy जो body को हम उपर उठाके रख दे रहे हैं तो इसके पास जो potential energy आ रहे हैं उसको हम कहते है gravitational potential energy gravitational potential energy तेक्या हुआ है यह हम गई पास गई सम्ग्रवर्व क्र आप इसके बढ़े न ए बोड गई अगेंगिआ है अगें ग्रेविटी देन दिस वर्क इस इस्टोर्ड इंद बॉड़ी एस पुटेंशल है नशी तेक बॉड़ी के उपर आप जो ग्रेविटी के अगेश्ट वर्क करोगे करें उसे हम कहते हैं ग्रेविटेश्चनल पोटेश्टनल एनर्जी मालीजी की ग्राउंड से हमने किसी बॉड़ी को झाइस हाइ्ब तक ले गया है। ग्राउंड से अच्छाइट तक ले गया है। कितना फोर्स ग्रैविटी का लगेगा तो mg इन वीच डारेक्शन तो वर्टिकली डाउनवर्ड डारेक्शन तो इस बोडि को जी लिफ्ट करना है हैं तो हमें इतना ही फोर्स एप्लाई करना पड़ेगा बटिन अपोजित डायरेक्शन है और फिर हम इस बॉड़ी को इस फोर्स के कारण इस फोर्स के हल्प से हम कहां तक ले जा रहे हैं एच्छाइट तक ले जा तो लेट मास अपर बॉड़ी इक्वल तो एम बॉड़ी का मास एम हैं देड वेट बराबर हो गया एमजी वेट इसका मिल जाएगा एमजी के बराबर इन और तो लेट देड बॉड़ी इन अप्वाड फोर्स एप इक्वल तो एमजी इज रिक्वाइड लिप करने तो इतना फोर्स तो आपको अप्लाई करना पड़ेगा तब तो बॉड़ी लिप्ट होगा if a body is lifted to a high touch then work done work done on the body w is equal to f into h और मैं f की जगा फिसना रख सकता हूं एमजी तो इतना वर्क आपने बॉड़ी के उपर कर दिया है और जब भी किसी सिस्टम पर जब भी किसी बॉड़ी पर आप work करते हैं तो वह work उसमें एनर्जी के रूपे श्टोर हो जाता है और यहां जो यह एनर्जी स्टोर हो रहा है यह है आपका ग्रेविटेशनल पोटेंशल एनर्जी तो ग्रेविटेशनल पोटेंशल एनर्जी अब दा बॉड़ी यू बराबर डवलू और इस एक्वल तो mdh तो इतना पोटेंशल एनर्जी आपके बॉड़ी के पास होता है एम जी एच एराइट ठीक ग्रेविटेशनल पोटेंशल एनर्जी ठीक इसी तरह से आपने किसी स्प्रिंग को पकड़ के खीच दिया स्ट्रेच किया लंबाई बढ़ा दी तो उसके लिए भी आपको कुछ वर्क करना पड़ेगा और जो वर्क आप करेंगे वह उस स्प्रिंग में एनर्जी के फ़र में स्टोर हो जाएगा विच इस पोटेंशल एनर्जी अब दाइस प्रिंग वह स्प्रिंग के पोटेंशल एनर्जी होगा तो कितने एनर्जी वहाँ पर इस्टोर होगा यह भी ज़र निकाल लेते हैं तो पुटेंच कर एनर्जी और फिर स्प्रिंग एक इस्प्रिंग में कितने पुटेंच अनर्जी होती है इसके लिए हम फर्मलर डिराइब करते हैं सिंस्ट पूर्स अप्लाइड ओन इस्प्रिंग एक डारेक्ट्ली पर पूस्नल टू डारेक्ट्ली पर पूस्नल टू अलोंगे साली तूसके लंबाई कितनी बड़ी होजी के पूस्नल टू अटा है means f is proportional to x यहां x क्या है change in length x क्या है elongation change क्या increase in length and therefore f is equal to a constant into x this constant is called force constant of the spring हम इसको spring का force constant के नाम से जानते है 10 minute होगा this unit is newton per meter newton per meter इतना हुआ है तो work done on the spring दूरीग दूरीग इस्माल एलोंगेशन दी एक्स तो दी ड़ी ड़ी बराबु जाएगा force into dx means kx dx कितना work आपने किया एक थोड़े से elongation के लिए and therefore total work done तो आपने total कितना work किया w is equal to integration of kx dx from 0 to x from 0 to x तो एक सिंपल से इंटी ग्रेशन है के तो constant है बाहर हो गया x आपने integrate किया तो आपको मिल जाएगा x square by 2 limit 0 to x so it is equal to half kx square और यही work उसकी potential energy बनती है and therefore potential energy equal to work equal to half kx square इतना अब हमने शुरू में कहा था कि f is equal to kx तो यहाँ kx जगा मैं रख सकता हूँ f तो potential energy हो गई half f into x 1x बच जाएगा और x की जगा मैं रख सकता हूँ f by k भी तो since x is equal to f by k तो यहाँ जगा मैं रख दिया तो spring के energy आ गई potential energy is equal to f square by 2k f square by 2k and therefore potential energy of a spring can be given by half kx square half fx यह half f square by k यह तमाम फर्मूल होंगे की spring के energy के लिए पहला formula कहता है potential energy is directly proportional to k when when x is constant तो कुछ अलग-अलग spring है सब को बराबर बराबर lens से तुमने खीचा तो जिसका force constant ज़्यादा होगा वहाँ ज़्यादा energy store हो जाएगा और last formula कहता है potential energy is inversely proportional to k when, when force remains constant तो कुछ springs है आपने सब को equal, equal force से खीचा है तो जिसका spring constant जिसका force constant कम होगा वहाँ ज़्यादा energy store होगा अब ज़्यादा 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 ज़्या spring है one is made from iron another is made from copper तो iron की comparison में copper is a soft material और इसले copper spring का force constant कम मिलेगा तो पहले case में iron spring में ज्यादा energy store होगा लेकिन दूसरे case में याने की equal force से रिखी जाए तो copper spring में ज्यादा energy store होगा तो कभी-कभी इस तरह के problem आते हैं तो problem के पीछे की पूरी concept आपको अगर clear है तो problem easily handle कर सकते हैं तो बच्चों आज के लिए इतना ही नेक्स्ट वीडियो तक के लिए आप सबको मेरा नमस्कार जैशित